इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि Facebook lite app में move to archive feature क्या होता है और आप इसका use kaise कर सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम चले जाते हैं अपने Facebook lite app में। उसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स हम यहाँ अपने आईडी के नाम पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड देखिए आप जो भी पोस्ट करते हैं तो आपके वो पोस्ट यहाँ पर आ जाते हैं। तो दोस्तों जब आप अपने पोस्ट को डिलीट करने के लिए जब आप यहाँ ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मूव टू आर्काइव का। तो आखिर देखिए इस मूव टू आर्चीव का फीचर का use kaise kiya jata hai मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जब आप किसी पोस्ट को जो है मूव टू आर्काइव कर देंगे तो दोस्तों इससे क्या होगा कि आपका वो पोस्ट जो है आपके फेसबुक टाइमलाइन से यहाँ से हट जाएगा। जैसे कि देखिए हम यहाँ मूव टू आर्काइव पर क्लिक कर देते हैं और दोस्तों अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे प्रोफाइल से वो पोस्ट जो है डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों आर्काइव करने से यही होगा कि आपका वो पोस्ट जो है आपके टाइमलाइन से हट जाएगा, यानी कि दोस्तों आपके टाइमलाइन से हाइड हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपका वो पोस्ट जो है आर्काइव हो जाएगा, यानी कि अर्चीव हो जाएगा और दोस्तों आपके अर्चीव फाइल में ऐड हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप उसे वापस अपने प्रोफाइल पर फिर से लाना चाहते हैं तो देखिए उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको कि आपको अपने प्रोफाइल को इस तरीके से ओपन कर लेना है और फ्रेंड्स आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ अर्चीव का ऑप्शन मिल जाएगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना वो पोस्ट देखने को मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं मैंने अभी इस पोस्ट को आर्काइव किया है तो यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है Ramshankar Kumar added a new photo. तो आप अगर आप जो है आर्काइव किए हुए पोस्ट को देखना चाहते हैं तो देखने के लिए आपको उस पोस्ट के सामने वाले इस थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ व्यू पर क्लिक कर देना है तो आपको वो पोस्ट देखने को मिल जाएगा जिसको आपने जिसको आपने आर्काइव किया होगा। तो आप देख सकते हैं हमारा वो पोस्ट यहाँ पर दिख रहा है। लेकिन दोस्तों अगर आप जो है इस पोस्ट को वापस आप अपने प्रोफाइल पर लाना चाहते हैं तो उसके लिए जो है आपको उस पोस्ट के सामने वाले इस थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ रिस्टोर टू प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद जो है आपका ये पोस्ट वापस आपके प्रोफाइल पर आ जाएगा। जैसे दोस्तों देखिए अब आप देख सकते हैं कि हमारा वो पोस्ट जो है वापस हमारे प्रोफाइल पर आ चुका है। इस तरीके से आप जो है Facebook lite app में मूव टू आर्चीव फीचर का use कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।